आप सभी को ramo का नमस्कार। algebra के इस लेसन में आपका हार्दिक स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं और क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। देखिए, कह रहा है कि out of the given responses one of the factors of, मतलब एक एक्सप्रेशन दिया है, इसका फैक्टर आपसे पूछ रहा है कि इसमें से जो भी ऑप्शन लिखे हुए हैं इसमें कौन सा ऐसा नंबर है जो इसका फैक्टर हो सकता है। देखिए, फैक्टर का मतलब क्या होता है ये मैं आपको समझाता हूँ। पहले कोई भी एक्सप्रेशन, लेट से मैंने कहा कि कोई भी एक्सप्रेशन मेरा दिया हुआ है, लेट से a x cube plus b x square plus c x plus d, ऐसा करके एफ ऑफ एक्स है। फैक्टर का मतलब ये हुआ कि एक्स की अगर वो वैल्यू मैं इसमें रखूं, फैक्टर का मतलब हुआ, पहले तो आप ऐसे समझो कि लेट से मैंने बोला कि एक फैक्टर है इसका, कुछ भी कुछ भी बोल दो आप, आप कहते हो एक्स प्लस वन इसका एक फैक्टर है। एक्स प्लस वन अगर इसका एक फैक्टर होगा तो इसका मतलब इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ x plus one into something, अगर ये फैक्टर है तो ऐसा लिख सकता हूँ। और अगर मैं ऐसा लिख सकता हूँ तो x plus one x is equal to minus one पे अगर मैं इसकी वैल्यू निकालने जाऊँ, x is equal to minus one पे अगर इसकी वैल्यू निकालूंगा तो आप खुद देखो यहाँ पर x की माइनस वन रखोगे, अगर x प्लस वन एक फैक्टर है तो ये क्या हो जाएगा, आपको ज़ीरो दे देगा। आपको क्या दे देगा, ज़ीरो दे देगा, राइट। तो एक तो आपको ये तरीका समझ में आ रहा होगा, क्लियर। पहले तो फैक्टर का मतलब क्या समझा हमने कि एक ऐसा एक्सप्रेशन जो इसको पूरा का पूरा डिवाइड कर दे वो उसका फैक्टर कहलाएगा कि भाई ये इसका फैक्टर है, ठीक है। तो देखिए अब हम कर क्या सकते हैं, इस अंडरस्टैंडिंग के साथ हम आगे बढ़ेंगे और देखने की कोशिश करेंगे कि इसमें क्या फैक्टर है। पहला काम देखते हैं कौन सा टर्म ऐसा है जो दोनों में कॉमन हो सकता है, ठीक है। जैसे मैंने आपसे कहा कि यहाँ लेट से है a square minus b square का होल होल क्यूब, आप इसको ऐसे लिखा रहने दो, a square minus b square का होल क्यूब। इन दोनों टर्म को जरा ध्यान से देखते हैं क्या है, b square minus c square का whole cube plus c square minus a square का होल क्यूब। अगर इन दोनों को कंबाइन करें using x cube plus y cube, देखो क्या मिलेगा आपको, मिलेगा x plus y. X plus y अगर आप करते हो तो आपको मिलेगा b square minus c square plus c square minus a square, c square c square cancel हुआ, तो ये मिलेगा b square minus a square, ये हो गया, ठीक है। तो ये हो गया आपका simply x plus y into x square plus y square, right. अभी क्या मिला मुझे, x plus y plus x square plus y square minus x y. तो एक्स स्क्वायर आपका क्या बनेगा, b square minus c square का होल स्क्वायर प्लस आपका हो गया वाई स्क्वायर, वो हो गया c square minus a square का whole square plus twice of b minus c into c minus a, ऐसा हो गया। अब देखो यहाँ पर हो गया a square minus b square का होल क्यूब, ये ऐसे है, और यहाँ आपने लिखा है b square minus a square, into so many things. आपको पता है जैसे ही आपने देखा था कि यहाँ पर एक term b square minus a square आ गया था, आपका आंसर आ चुका था, ये सब इतना कुछ करने की ज़रूरत थी नहीं, फिर भी मैंने किया, राइट? क्योंकि आप भी एग्जाम में ऐसा करते हो, अननेसेसरी लिखते हो, ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि यहाँ से आपको कुछ दिख रहा है वो आप देखने की कोशिश करो। यहाँ से b square minus a square या फिर मैं कहूँ a square minus b square common आ रहा है, यहाँ a square minus b square है, यहाँ भी है, राइट? अगर आप इसको a square minus b square लिख रहे हो, आप इसको a square minus b square लिख रहे हो, तो आप खुद देखो यहाँ पर कि क्या आपका ये कॉमन आ रहा है यहाँ से कि नहीं। ये माइनस वन देगा into whatever it is, और यहाँ से आपको a square minus b square का होल स्क्वायर बाकी बच जाएगा। मेरा कहने का मतलब है ये एक्सप्रेस किया जा सकता है a square minus b square into something. तो a square minus b square क्या हुआ, इसका फैक्टर हुआ, और अगर a square minus b square इसका फैक्टर हुआ तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, a plus b into a minus b. That is how you can do this question. बिना किसी समस्या के आप आसानी से इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है? कोई समस्या नहीं होगी आपको, आप क्विकली आपको दिख जाएगा कि भाई यहाँ से b square minus a square निकला तो यही इसका फैक्टर होगा। तो nothing difficult, very simple question, पर आपको तरीका पता होना चाहिए कैसे करना है। अब देखिए क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि p माइनस टू क्यू अगर फोर है तो इस एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या है। P माइनस टू क्यू आपको फोर दिया हुआ है और आपसे एक पर्टिकुलर एक्सप्रेशन की वैल्यू आपसे पूछ रहा है, कैसे करेंगे आप इसको? तो देखिए आप कहोगे पहली चीज़ तो मुझे एक चीज़ समझ में आ रही है कि p माइनस टू क्यू अगर फोर दिया हुआ है तो I can think of, I can think of कि ये जो टर्म लिखा हुआ है कुछ ऐसा मुझे दिख रहा है कि p माइनस टू क्यू का होल क्यूब बन सकता है, किस कहाँ से, यहाँ से। तो आप कहोगे मैं पहले निकालता हूँ कि p माइनस टू क्यू का होल क्यूब क्या होगा। अगर आप ये होल क्यूब करोगे तो ये फोर का होल क्यूब सिक्सटी फोर बना देगा, यहाँ सिक्सटी फोर भी लिखा हुआ है। अब जरा ध्यान से देखो ये क्या बनाएगा, p cube minus eight q cube minus six p cube into p minus two q is equal to sixty four, और ये p माइनस टू क्यू की वैल्यू उठा के आप फोर रख दो तो आपको मिल जाएगा p cube minus eight q cube minus twenty four p q is equal to sixty four. तो जो टर्म आपसे पूछ रहे हैं p cube minus eight q cube minus twenty four p cube minus sixty four, that will become equal to शून्य यानी zero, that will become equal to zero. अब देखिए ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि x square minus twelve x plus thirty three अगर जीरो है तो एक्स माइनस फोर का whole square plus one minus x का एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर क्या होगा।
आप मुझे नहीं पता कितना टाइम लगाओगे, पर मैं तो इस आंसर को ऐसे लगा दूंगा 14। कैसे? मुझे ये पता है कि ये वैल्यू जो भी होगी ए स्क्वायर माइनस टू के बराबर होगी, समथिंग स्क्वायर माइनस टू होगा, क्योंकि something square plus one upon something square है तो समथिंग स्क्वायर माइनस टू होगा। Two less than a square, कौन सा नंबर किसी स्क्वायर नंबर से टू लेस है तो वो डेफिनेटली 14 है, डेफिनेटली 14 है, क्योंकि यहाँ से जब आप x plus one by x निकालोगे या कुछ भी करोगे, ये x minus four plus one by x minus four बनाओगे तो जो कुछ भी बनेगा वो एक्स स्क्वायर माइनस टू का फॉर्मेट लेगा, तो बी ही सही होना चाहिए। आपको विश्वास नहीं हो रहा करके देखते हैं, ठीक है। ये टर्म जो आपके सामने लिखा है, मैं कोशिश करूंगा एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर बनाऊं, तो आपसे कहूंगा कि अगर एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर मैं इसको बनाता हूं तो बनेगा x square minus eight x plus sixteen. देखो क्या क्या बच रहा है अभी, सेवनटीन बचेगा, माइनस एट एक्स तो बचेगा minus four x is equal to zero, that is what will be left. तो ये वैल्यू हो गई आपकी एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर और माइनस, यहाँ पर देखिए मैं एक काम कर रहा हूँ, ये मैं लिखूँगा सिंपली जो वैल्यू मेरे सामने लिखी है इसको मैं ऐसे करूँगा, इसको मैं लिखूँगा सिक्सटीन, सिक्सटीन लिखूँ और प्लस वन जो है उसको लेके इधर जाऊँगा माइनस वन बनाएगा, तो यहाँ से माइनस फोर आपका कॉमन होगा तो ये बन जाएगा एक्स माइनस फोर। क्या कॉमन होके बना, एक्स माइनस फोर, और ये वैल्यू आपकी माइनस वन उधर है, इधर बच गया प्लस वन, ऐसे भी बोल सकते हैं। तो अगर मैं एक्स माइनस फोर से इसको डिवाइड करूं तो मुझे मिला x minus four minus four plus one upon x minus four, that value is equal to zero. Ultimately मुझे क्या मिला, x minus four plus one upon x minus four equal to four. और अगर मुझे ये मिल गया तो आप मुझे बताओ कि आपका आंसर क्या होगा जो आपसे पूछ रहा है। एक्स माइनस फोर का whole square plus one upon x minus four का whole square will be sixteen minus two, that is equal to fourteen. वही आया, इतना कुछ करने के बाद आया जो मुझे पहले से ही पता था। आप भी इसे सोचोगे तो आपको भी पता है, राइट। अब देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि one upon cube root of four plus cube root of two plus one, और एक बड़ा सा टर्म आगे लिखा हुआ है और कह रहा है कि ये रेशनल नंबर्स हैं, तो a plus b plus c किसके बराबर होगा, a plus b plus c किसके बराबर होगा, ये आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पर क्या करना है आपको, कुछ भी परेशान नहीं होना है, आपको यही देखना है कि ये टू की पावर टू बाई थ्री है, ये टू की पावर वन बाई थ्री है, और ये मेरा टू की पावर ज़ीरो है, या मैं कह सकता हूँ ये वन है। मुझे इसको कंप्यूट करना है, सॉल्व करना है, रेशनलाइज करना है इस तरीके से कि सारी वैल्यू जो भी दी हुई है ना वो न्यूमरेटर में मिले मुझे। अगर न्यूमरेटर में मिलेगी then it will be easy for me to solve for it.
कि ए बी सी की वैल्यू क्या है और अकॉर्डिंगली मैं उसको फिर सॉल्व कर पाऊँगा। अब देखिए यहाँ थोड़ा सा कॉमन सेंस आपको लगाना है। अगर आप टू की पावर वन बाई थ्री को थोड़ी देर के लिए ये मान लें कि ये के के बराबर है, तो ये टर्म आपको कुछ दिखेगा और वही इस क्वेश्चन को ईजी कर देगा। K square plus k plus one ऐसे दिखेगा। और जब आपको ये दिख रहा है तो आप करोगे कि अगर हम इसको के माइनस वन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर ले जाएं, के माइनस वन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर ले जाएं, तो ये k minus one upon k cube minus one बन जाएगा। सो, आपको पता है कि k की वैल्यू क्या है, k की वैल्यू है टू की पावर वन बाई थ्री, तो मैं लिख देता हूँ टू की power one by three minus one upon जो आपका k cube है वो तो है टू, टू माइनस वन क्या हो गया वन। तो नाउ अल्टीमेट वैल्यू जो आपको मिली वो मिली टू की power one by three minus one, और ये अगर मेरा बराबर है ए इंटू टू की power two by three plus b into two की power one by three plus c के अगर बराबर है, तो अब देखिए यहाँ पर क्या जो है वैल्यू यहाँ पर आपको दिखाई देगी। बहुत ही सिंपल है कि यहाँ b की वैल्यू मुझे वन दिखाई दे रही है, c की वैल्यू मुझे माइनस वन दिखाई दे रही है और मुझे a की वैल्यू साफ साफ ज़ीरो दिखाई दे रही है। तो अगर कोई a plus b plus c मुझसे पूछ रहा है तो that will be equal to शून्य यानी ज़ीरो। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको अभी यहाँ समझाना चाहता हूँ, जो आपको समझना चाहिए कि इस क्वेश्चन में अगर आप इसको ऐसे नहीं देख पाए कि ये a square k square plus k plus one है, तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, आप इस क्वेश्चन को नहीं कर पाओगे फिर, क्योंकि यही इस क्वेश्चन का मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो आपको यहाँ पकड़ना था। देन इस क्वेश्चन में फिर कुछ ऐसा नहीं बचेगा जो आप ना कर पाओ, राइट, क्योंकि हमने के माइनस वन से जैसे ही मल्टीप्लाई किया इसको और ये बिल्कुल सिंप्लीफाई हो गया और हमें b और c, a plus b plus c मिल गया शून्य, ज़ीरो, और बहुत आसानी से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाए बिना किसी प्रॉब्लम के, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन है आपका, कह रहा है ए बी जो है एक इक्वेशन के रूट हैं a x square plus b x plus c, तो बताना है कौन सी इक्वेशन के root a b plus a plus b होंगे और a b minus a plus minus b होंगे। तो पहला काम आपको वही करना है कि आपको पता करना है कि भाई सम ऑफ रूट्स क्या है। तो आप कहोगे सम ऑफ रूट्स अगर मैं निकालूंगा, इस इक्वेशन का सम ऑफ रूट कितना होगा, आप कहोगे होगा ट्वाइस ऑफ ए बी, क्योंकि ए और बी कट गए। प्रोडक्ट ऑफ रूट अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि इस इक्वेशन का प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या है, तो आप कहोगे वो हो जाएगा ए स्क्वायर बी स्क्वायर और माइनस ऑफ ए प्लस बी का whole square, a square b square minus of a plus b का होल स्क्वायर। फर्दर सिंप्लीफाई अगर आप करना चाहते हो तो ये वैल्यू किस में कन्वर्ट हो जाएगी, ये देगा आपको two a square b square, तो ये मिलेगा minus of a square plus b square, right. लेकिन इसको खोलने का फ़ायदा नहीं है, क्यों मैं बताता हूँ अभी आप।
यहाँ पर आपको पता है कि ए और बी इसके रूट्स हैं, तो अगर आप ए प्लस बी निकालते हो, a plus b will be equal to minus b upon a. अगर आप प्रोडक्ट ऑफ रूट निकालते हो ए इंटू बी, तो वो कितना है आपका, वो है आपका सी अपॉन ए। तो अगर उस वैल्यू को मैं यहाँ रखूँ तो ये वैल्यू अल्टीमेटली हो गई product of root two c upon a हो गई, सॉरी सम ऑफ रूट्स। और प्रोडक्ट ऑफ रूट कितना हुआ, a square b square which is c square upon a square minus a plus b का whole square which is b square upon a square. तो ये बना रहा है c square minus b square upon a square. ये आपका हो गया प्रोडक्ट ऑफ रूट्स। अब आप पर इक्वेशन को ध्यान से देखोगे तो पहला ऑप्शन और तीसरा ऑप्शन गलत हो गया, क्योंकि ये आपको प्रोडक्ट ऑफ रूट देगा c square plus b square upon a square, जो कि नहीं चलेगा। C square minus b square upon a square चलेगा, c square minus b square upon a square चलेगा। तो ये हो गया। अब हमें देखना है कि भाई मेरा सम ऑफ रूट्स क्या है। सम ऑफ रूट्स मेरा आना चाहिए two c upon a. Two c upon a कहाँ आ रहा है, यहाँ पर आपका two a c upon a square आ रहा है, तो टू सी अपॉन ए यहाँ आ रहा है कि यहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, क्योंकि ये होता है minus of minus of minus two a c upon a. तो ये आपका ए और एक सॉरी ए स्क्वायर कैंसिल होगा और आपको मिलेगा टू सी अपॉन ए। तो ये वैल्यू हो गई आपकी sum of roots two c upon a, c square minus b square upon a square. What is the option, B option. तो इतनी मुश्किलात नहीं है, सही से करोगे तुरंत आंसर आएगा, कोई चैलेंज ऐसा इसमें नहीं आने वाला है। देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है एक्स की वैल्यू दी है और एक एक्सप्रेशन है जिसकी वैल्यू आपको निकालनी है। तो एक्स की वैल्यू अगर cube root of five plus two है तो आप क्या बोलोगे कि एक्स माइनस टू की वैल्यू क्या होगी, वो क्यूब रूट ऑफ फाइव हो जाएगी। तो एक्स माइनस टू का होल क्यूब निकालोगे तो x cube minus eight, x cube minus eight minus three into two क्या हुआ, six into x minus two, और क्यूब निकाला तो आपको मिल गया five, x cube minus eight minus six x plus twelve आपका फाइव आ गया, x cube minus six x, और ये वैल्यू कितनी हो गई, ट्वेल्व माइनस फाइव कितना हो गया, सेवन। तो ये वैल्यू ऐसा आ गया, x cube minus six x minus one is equal to zero. पर अगर आप ध्यान से देखें तो मैंने यहाँ कुछ चीज़ मिस करी, अगर आपने नोटिस करी होगी तो बहुत अच्छी बात है, नहीं करी तो अब कर लो कि एक x का टर्म यहाँ भी आएगा तो ये आपका सिक्स एक्स स्क्वायर बनेगा और ये ट्वेल्व एक्स बनेगा। जो फाइनल फॉर्मेट है एक्चुअली वो बन रहा है x cube minus six x square plus twelve x, x cube minus six x square plus twelve x minus thirteen equal to zero. So that is the answer zero. आपको कुछ भी नहीं करना था, क्यूब में कन्वर्ट करके देखना। ठीक है, यहाँ पर कह रहा है कि ए बी सी सारे पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, तो बताना है लीस्ट पॉजिटिव वैल्यू इसकी क्या है। लीस्ट पॉजिटिव वैल्यू, लीस्ट पॉजिटिव वैल्यू का मतलब क्या है कि ज़ीरो टू फोर थ्री में सबसे कम वैल्यू क्या संभव है। अब देखो इस एक्सप्रेशन की वैल्यू आपको पता है क्या होती है कि अगर मैं कहूँ a cube plus b cube plus c cube minus three a b c लेके मैं चलता हूँ लेट से, और सारे कह रहा है कि ऑल पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, तो आपको पता है ये किसके बराबर होता है, ये होता है a plus b plus c and I can say half of it. और यहाँ पर क्या आता है आपका, ध्यान से देखो, यहाँ पर वैल्यू आपका आता है ए माइनस बी का whole square plus b minus c का whole square plus c minus a का होल स्क्वायर, ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। अब आप ध्यान से देखो कि अगर मेरा a plus b plus c zero होता है तो आपको मालूम है कि यहाँ पर क्या करते हो आप, दैट बिकम्स वेरी सिंपल, क्योंकि फिर आपको पता है कि अगर ये सम क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। अगर a plus b plus c zero हो जाए, अगर a plus b plus c zero हो जाए तो ये क्या हो गया, ज़ीरो हो गया। या फिर आपका जो ए आपका बी आपका और सी आपका बराबर है तो भी ये ज़ीरो हो जाए, राइट। तो देखिए यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यही है कि इसका पूछा है लीस्ट पॉजिटिव वैल्यू क्या है, इसका लीस्ट पॉजिटिव वैल्यू पूछ रहा है, तो क्या लीस्ट पॉजिटिव वैल्यू ज़ीरो हो सकता है? नहीं, zero is not a positive value, zero is a neutral value. तो अगर हम लीस्ट पॉजिटिव वैल्यू खोज रहे हैं तो हमें ए बी सी की कोई ना कोई वैल्यू रखनी पड़ेगी, पॉजिटिव रख के ट्राई करोगे आप। और अगर ए बी सी आपके पॉजिटिव इंटीजर्स हैं तो आप कहोगे कि क्या मैं वन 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 रखूं? मैं कहूँगा देखो वन वन रखने से सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, you will get a value zero, तो वन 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 आपको नहीं रखना है। तो फिर आप कहोगे कि क्या मैं इसकी वैल्यू को ट्राई करूं वन वन टू, मैं कहूँगा बिल्कुल ट्राई करिए। टू अगर रखते हो तो टू का क्यूब एट बनेगा, वन का क्यूब वन बनेगा, ये आपका एट और टू टेन हुआ, और उसके बाद ये क्या हुआ three into two into one, three two ज़ा सिक्स, सो टेन माइनस सिक्स कितना आ रहा है, फोर आ रहा है आपका, four. You think about any other combination, one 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 ले नहीं सकते, सारे पॉजिटिव लेने तो आप कहोगे मैं लूँगा वन टू थ्री या वन टू टू, ट्राई करो आप वन टू टू में। वन टू टू अगर आप लेते हो तो आप कहोगे ये मिला मेरे को वन, टू क्यूब मिला एट, टू क्यूब मिला एट, यहाँ रखा, यहाँ कितना हुआ टू टू ज़ा फोर, थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो एट एट सिक्सटीन और वन सेवनटीन, सेवनटीन माइनस ट्वेल्व कितना आ रहा है आपका फाइव। अभी भी हमारा फोर ही लग रहा है कि लीस्ट है। मैं आपको इसलिए चेक करा रहा हूँ कि कई बार जल्दबाजी में आप सारे केसेस नहीं देखते हैं, तो आपको इंश्योर करना होगा ना कि भाई यही लिस्ट है। आपने कहा कि चलो वन टू थ्री ले लेते हैं, मैं कहा लेके देखो, वन टू थ्री अगर आप लेते हो तो आप कहोगे ये वैल्यू बन जाएगी वन प्लस एट प्लस थ्री का क्यूब कितना होता है ट्वेंटी सेवन लिख दिया, माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन। अगर आपने ऐसे किया तो ये वैल्यू कितनी है ट्वेंटी सेवन और eight thirty five one thirty six कितना आ रहा है एटीन। तो आपको दिख रहा है कि अभी तक फोर में ही जाके अटक रहे हैं, राइट, क्योंकि ए बी सी को आपको पॉजिटिव लेना है। तो आप अगर वन वन टू लेके ट्राई करोगे, वन वन टू लेके ट्राई करोगे तो your difference is coming out to be four and that seems correct. जैसे मैं यहाँ पर आपको बता सकता हूँ कि लेट से आपने कहा कि आपने ए और बी को बराबर ले लिया तो एक टर्म कम से कम ज़ीरो हो जाएगा, एक टर्म ज़ीरो हो जाएगा। मैं इसको मिनिमाइज कर रहा हूँ, वन वन कर दिया। बी और सी के बीच का गैप मैं रखूँगा वन, तो अगर मैं वन रखूँगा तो ये वन स्क्वायर बनेगा, इसका गैप हो जाएगा टू अपने आप, तो फोर बनेगा, फोर और वन फाइव बना, और ये वैल्यू बने कितने ली, टू लिया लेट से। सी माइनस ए की वैल्यू कितनी बनी है, वन वन टू मिला तो इसका गैप भी वन ही होगा, सॉरी। तो ये आपका हो गया टू, टू से कैंसिल हुआ, टू वन वन, फोर बनेगा कम से कम least value, that's the answer. अब देखिए यहाँ दिया हुआ कि ए की वैल्यू वन प्लस टू की पावर पी है, बी की वैल्यू वन प्लस टू की पावर माइनस पी है, तो आपको बताना है कि बी की वैल्यू ए के टर्म में क्या है। तो आप कहोगे बी की वैल्यू हो गई आपकी वन प्लस वन अपॉइंट टू की पावर पी, तो ये हो गया टू की power p plus one divided by two की पावर पी, तो टू की पावर पी प्लस वन जो होगा that will be a divided by divided by two की पावर पी। अब देखिए मुझे वही करना है कि मुझे जो भी आंसर अभी लिखना है that should be in terms of a. तो ये टू की पावर पी प्लस वन तो ए ही हो गया, नीचे क्या है ए माइनस वन है, तो बी की वैल्यू मेरी हो गई a upon a minus one, जो कि वैल्यू आपकी हो गई third, a upon a minus one is third. So simple question हैं, बट आपको सही तरीके से करोगे तो कोई तकलीफ नहीं आएगी। Thank you, have a great time.